इंदौर में हत्याओं के मामले रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। कुछ ऐसा ही मामला हातोद थाना क्षेत्र का है, जहाँ गेहूँ के खेत में खून से लथपथ शव पुलिस ने बरामद किए हैं। मृतक की पहचान जीवन चौधरी निवासी हातोद के रूप में हुई है। अज्ञात बदमाश ने गला रेत कर युवक की हत्या कर शव को फेंक कर फरार हो गए। दरअसल मामला हातोद थाना क्षेत्र का है। बताया जा रहा है यहाँ गेहूँ के खेत में एक युवक का खून से लथपथ शव मिला। पुलिस को जानकारी मिली थी। मौके पर पहुँची पुलिस और एफएसएल की टीम ने शव को बरामद कर पोस्टमार्टम के लिए जिला अस्पताल भिजवा दिया है। वहीं पुलिस ने मृतक की पहचान जीवन चौधरी निवासी गाँव हातोद के रूप में की है। युवक का गला रेत कर हत्या को अंजाम दिया गया। वहीं पुलिस ने अज्ञात बदमाशों के खिलाफ प्रकरण पंजीबद्ध कर आरोपियों की तलाश शुरू कर दी है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के आधार पर आगे की कार्यवाही की बात की जा रही है। संभवतः हत्या पुरानी रंजिश के चलते ही होना बताई जा रही है।
आ, सर एक हातोद में एक शव मिला है। क्या है पूरा मामला और कौन है ये मृतक? क्या पूरे घटनाक्रम था?
ये आज सुबह खबर आई थी, सुबह इवन दोपहर में खबर आई थी कि खेत के मेड़ पे जो है एक मृतक की, मृतक लाश है और पुलिस ने जाके उसको तस्दीक किया। उसके बाद जब पूरा एनालिसिस किया तो 30-35 साल की उम्र है और जो लाल साइज जैकेट पहने हुए, स्वेट शर्ट टाइप का पहने, पैंट पैंट पहने। तो इसमें घटना में चूँकि संदेही है, संदेहास्पद घटना है, क्योंकि गले में धारदार चोट के निशान है तो मर्डर की संभावना से भी इनकार नहीं किया जा सकता। इसको गंभीरता को देखते हुए एफएसएल टीम, सभी हमारे आईओएसटीआई साहब, सीएसपी सभी ने इसमें घटनास्थल का मुआयना किया, मैंने भी मुआयना किया और सर्च किया घटनास्थल के आसपास और उसमें आइडेंटिफिकेशन नहीं हो पाया था। हाथ पे उनके जो जीवन का नाम का एक टैटू लिखा हुआ था। उसके बाद इसमें पुलिस ने तमाम मैसेज वगैरह स्प्रेड किए, सभी कोटवारों को सभी को बताया। तो अभी जाके इसमें तस्दीक हुई है कि ये एक हातोद गांव के ही रहने वाले हैं जीवन नाम के, और इसमें इसके बाद जो है इसमें पोस्टमार्टम कराया जा रहा है और डिटेल उसमें निकाली जा रही है कि क्या उनके मूवमेंट था, क्या दुश्मनी, क्या दोस्ती थी, किस प्रकार की जो है लोग इसके संपर्क में रहे हैं, लास्ट सीन क्या रहा है, उसके आधार पर इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं। बहुत जल्दी पूरी घटना खुलासा करने में सफल होंगे।
हाँ सर जीवन का कोई बैकग्राउंड सामने आया?
अभी बहुत ही रिसेंटली अभी नाम पता चला है कि ये किसकी लाश है। आइडेंटिफिकेशन पहले नहीं हुआ था। पुलिस के अथक प्रयासों के बाद अभी आइडेंटिफिकेशन हुआ है। उसके बाद अब सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी।